नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आई ixambee में स्वागत है। मेरा नाम Anshul Malik है और मैंने अपना career as assistant section officer start किया था इन Central Secretariat Services और आज मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आया हूं। तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने कल देर रात यानी 19/12/2020 को एक इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया है, जिसमें उसने सीजीएल एग्जाम की जो नोटिफिकेशन डेट जो पहले 21 तारीख थी उसको चेंज कर दिया है। सिमिलरली उसने CHSL एग्जाम को अप्लाई करने की तारीख को भी एक्सटेंड कर दिया है। तो आप इस वीडियो में बने रहें और मैं आपको सारी इंपॉर्टेंट अपडेट बताऊंगा जो कल देर रात SSC ने जारी की है। तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो नोटिस जारी किया है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ है, आप जाके चेक कर सकते हैं। सिमिलरली अगर मैं सीजीएल एग्जाम की बात करूं तो आप लोगों को मैंने बताया था कि नोटिफिकेशन जो है वो 21/12/2020 को आएगा, पर वो डेट चेंज होके हो गई है 29/12/2020। तो आपका सीजीएल का जो नोटिफिकेशन है वो अब 29/12/2020 को आएगा, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखें। और जैसे कि हमें पता है कि भाई सर्वर प्रॉब्लम की वजह से बहुत सारे बच्चे CHSL का एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, तो उसी के मद्देनज़र SSC ने वो डेट्स भी रिवाइज कर दी हैं। तो आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो अब 26/12/2020 तक भर सकते हैं। उसी तरीके से अगर आप ऑनलाइन फ़ी पेमेंट कर रहे हैं तो वो भी आपको 26/12/2020 तक करनी है। यदि आप चालान के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं यानी ऑफलाइन पेमेंट कर रहे हैं तो उसकी अंतिम तारीख 1/1/2021 है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है अगर आप CHSL को टारगेट कर रहे हैं तो। I hope आपको दोनों एग्जाम के बारे में पूरी नॉलेज मिल गई होगी। फॉर मोर क्लैरिफिकेशन मैंने SSC का ऑफिशियल नोटिस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। And thanks for watching I ixambee.